chowmein को बनाने के लिए हमें सबसे पहले नूडल्स को उबालना होता है, जिसके लिए मैंने पहले से ही पानी को उबलने के लिए रख दिया था। पानी हमारा उबल गया है और उबलते हुए पानी में हम नूडल्स को डाल देंगे और नूडल्स को डालने के बाद हम इसे चलाएंगे और चलाते हुए इसको पकाएंगे। हमें एक दो बार ही चलाना है, ज़्यादा नहीं चलाना है, जिससे कि अलग हो जाए। और इसमें ध्यान देने वाली बात यह है कि मैंने पहले पानी में दो चार बूंदें ऑयल की डाल दी थी और थोड़ा सा नमक डाल दिया था, जिससे कि chowmein जो ये नूडल्स हैं आपस में चिपकती नहीं हैं और ये अच्छे से कुक हो जाते हैं। तो देखिए इस तरीके से हम इसको पका लेंगे और ये कुछ ही मिनटों में जाके पक जाएगा। ये पाँच से सात मिनट ही लगेंगे इसको पकने में। और हमें कैसे पता चलेगा कि ये हमारे पक गए हैं, तो मैं आपको दिखाती हूँ कि इसका पता कैसे चलेगा। देखिए ये हमारे पक गए हैं और इसे मैं हाथ से पकड़ूंगी और इसे मैं तोड़ के दिखाऊंगी आपको। तो ये आसानी से टूट जानी चाहिए। हम इसको पकड़ के तोड़ेंगे तो ये आसानी से टूट रहे हैं, तो इसका मतलब हमारी जो ये नूडल्स है वो तैयार हो गए हैं। मैंने एक बर्तन के ऊपर छन्नी लगाई है और उसमें मैं सारा पानी इसको निकाल दूंगी और मैंने नूडल्स को इसमें डाल दिया है। ऊपर से हम इसमें नॉर्मल पानी डालेंगे। नॉर्मल पानी डालने से क्या होगा कि इसका जो स्टार्च है वो सारा निकल जाएगा और हमारे जो नूडल्स हैं वो आपस में चिपकेंगे नहीं। और देखिए ये कितने खिले खिले और बढ़िया हो गए हैं, ये आपस में नहीं चिपक रहे हैं। हमें ऐसे ही चाहिए।
सोया बड़ी को मैंने पहले से पानी में भिगो कर रखा था, तो मैं अब जो नूडल्स में से पानी निकला है गर्म, उसमें हम इसे डालकर छोड़ देंगे और 10 मिनट के लिए हम इसे छोड़े रखेंगे और उसके बाद हम इसे यूज़ करेंगे। ये कुक हो जाएगी।
सोया बड़ी को भीगे हुए 10 मिनट हो गए हैं और ये देखिए सॉफ्ट हो गई है। हमें इतनी ही कुक करनी है इसको, इससे ज़्यादा कुक नहीं करना है। तो अब मैं इसका पानी जो है वो निकाल दूँगी। देखिए मैंने यहाँ पानी सारा निकाल दिया है इसका और अब मैं ऊपर से इसमें थोड़ा सा नॉर्मल पानी डाल दूँगी। ये मैंने इसमें नॉर्मल पानी डाल दिया है और इसके बाद मैं इसे इसका एक्स्ट्रा पानी निकाल कर इसको अलग बर्तन में रख लूँगी। इस तरीके से हम अपनी सोया बड़ी को तैयार कर लेंगे। ये हमारी सोया बड़ी तैयार हो गई है। देखिए इस तरीके से मैं इसको सारी सोया बड़ी को तैयार करके रख लूँगी। मैंने chowmein बनाने के लिए कढ़ाई को गैस पे रख लिया है और इसे हम गर्म होने देंगे। उसके बाद मैं डाल रही हूँ इसमें रिफाइंड ऑयल। रिफाइंड ऑयल डालने के बाद हम इसे गर्म होने देंगे। जब हमारा तेल गर्म हो जाएगा, मैं डाल रही हूँ इसमें जीरा। जीरा हमारा भुन जाएगा तो मैं इसमें प्याज डाल दूँगी और प्याज डालने के बाद हम इसे एक मिनट के लिए भूनेंगे। एक मिनट बाद ये प्याज ट्रांसपेरेंट हो जाएगी। हमें वही तब तक ही भूननी है ये प्याज, हमें बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करनी है। और देखो मैंने शिमला मिर्च को लंबे भाग में काट के ले लिया है।
तो जब प्याज हमारी ट्रांसपेरेंट हो जाएँगी तो मैं शिमला मिर्च भी डाल दूँगी और उसे भी हम भून लेंगे। आप chowmein बनाने के लिए एक बड़ा बर्तन ही लें, क्योंकि chowmein बनाने में और उसको चलाने में बहुत दिक्कत होती है फिर। अगर आप छोटा बर्तन लेंगे तो आप उसे चला नहीं पाएँगे, वो खुल नहीं पाएगी अच्छे से। तो देखिए इस तरीके से हम चलाते हुए अपनी प्याज को भून लेंगे। इसे एक मिनट ही लगेगा भूनने में। इस तरीके से हम भून लेंगे और ये ट्रांसपेरेंट हो गई है। तो अब हम इसमें डाल देंगे शिमला मिर्च। तो शिमला मिर्च डालेंगे और इसे भी भून लेंगे। इस तरीके से चलाते हुए हम इसको भूनेंगे। और गैस की फ्लेम हमें हाई पे रखनी है। ये जो सब्ज़ियाँ भुना, भुनती हैं chowmein की, वो हाई फ्लेम पर ही भुनती हैं। तो अब इसका फ्लेम जो है वो हाई रखें। और अब हम इसमें डाल देंगे सोया बड़ी। सोया बड़ी को उसी टाइम पे हम डालेंगे, ये भी अच्छे से हमारी भुन जाएँगी। इसको भी हम भून लेंगे, जिससे कि इसमें जो थोड़ा बहुत पानी अगर रह जाता है तो वो भी भुन जाएगा और वो अंदर से मतलब अच्छी लगेंगी खाने में। तो इसे भी हम भून लेंगे। और देखिए, ये भुन रही है हमारी सब्ज़ियाँ। इस तरीके से हमको भूनना है। अब हम इसमें मैं कुछ मसाले ऐड करूँगी, जैसे कि मैं डाल रही हूँ नमक। पहले थोड़ा सा नमक डालेंगे। हम नमक थोड़ा ही डालेंगे क्योंकि हमें बाद में भी डालना है नमक। मैं बाद में जब नूडल्स डालूँगी तब भी नमक ऐड करूँगी। तो मैं पहले थोड़ा ही कर रही हूँ क्योंकि सोया बड़ी फिर अंदर से फीकी लगेंगी। सोया बड़ी में जिससे कि सारे मसाले और नमक वगैरह का टेस्ट आ जाए, तो मैं इसलिए इसमें डाल रही हूँ। और आप ज़्यादा भी ना डालें क्योंकि सोया बड़ी वरना तो कड़वी हो कड़वी हो जाएँगी। तो मैंने इसमें डाल दी है तीखी वाली लाल मिर्च, नमक डाल दिया है, तीखी लाल मिर्च डाल दी है। आप नमक ज़्यादा ना डालें, नहीं तो ये कड़वी हो जाएगी। और सोया बड़ी सारा जो ऑयल है, जो नमक है, जो मिर्चें हैं, सब पी जाती है। तो इसमें मैं डाल रही हूँ विनेगर, ये मैं एक से दो चम्मच डालूँगी। ये मैंने डाल दिया है विनेगर टेस्ट के लिए, जिससे कि हमारी सोया बड़ी में अच्छा सा टेस्ट आ जाएगा। और हम इसे अच्छे से भून लेंगे डाल के। देखिए क्या बढ़िया सब्ज़ी हमारी भून रही है। तो इसी तरीके से हम भूनेंगे, सब्ज़ी को चलाते हुए हम भून लेंगे। ये मैं कश्मीरी लाल मिर्च डाल रही हूँ थोड़े से कलर के लिए, इससे बहुत अच्छा कलर आएगा हमारी चाउमीन में, हल्का कलर आएगा बिल्कुल। जैसे कि हमारा मार्केट में कलर होता है या अजीनोमोटो नमक है जिसे हम डालेंगे, इससे भी चाउमीन में एक बढ़िया टेस्ट आता है। देखिए अब हम इसे अच्छे से चला लेंगे और इसमें जो सोया बड़ी का कलर है और जो हमारी चाउमीन का कलर है वो बहुत अच्छा हो जाएगा।
तो मैं इसमें सोया सॉस का यूज़ नहीं कर रही हूँ। अगर आपको करना है तो आप कर सकते हैं, लेकिन मैं नहीं कर रही हूँ इसमें सोया सॉस का यूज़। और इसे हम बाज़ार जैसी बनाएंगे, जैसे बाज़ार में हमें मिलती है मार्केट में, वैसे ही मैं इसे बनाना चाह रही हूँ। तो मैंने इसमें डाल दिया सांभर मसाला एक से डेढ़ चम्मच। आप पाव भाजी मसाले का यूज़ कर सकते हैं, मेरे पास सांभर मसाला था तो मैंने सांभर मसाला डाल दिया है। आप पाव भाजी मसाला भी इसमें यूज़ कर सकते हैं, उसका बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। तो इस तरीके से हम सब्जियों को भून लेंगे और हमारी सब्जियाँ भुन चुकी हैं और बिल्कुल ड्राई हो गई हैं। अगर आपको लगे कि हम आपकी सब्ज़ी नीचे लग रही है तो आप मीडियम फ्लेम कर सकते हैं और इससे फ्राई करें अच्छे से जब तक कि ये मसाले सारे अच्छे से ऐड नहीं हो जाते। और मैं अब इसमें अपने नूडल्स ऐड कर दूँगी क्योंकि मेरी सब्ज़ी अच्छे से भुन गई थी। तो इसमें सारे नूडल्स अपने मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। और देखिए मैंने नूडल्स ऐड कर दिया है और इसे हम अच्छी तरह से चलाएंगे। हम इसे अच्छे से चला लेंगे। और मुझे कढ़ाई बहुत गर्म लगने लगी थी तो मैं एक कपड़े का यूज़ करूँगी इसे पकड़ने के लिए। और मैंने कपड़ा ले लिया है तो मैं इसे पकड़ के अब इसे चलाऊँगी अच्छे से। देखिए इस तरीके से मैं इसे हाथ से खोल दूँगी, जिससे कि ये chowmein में जो सारे मसाले हैं वो ऐड हो जाएंगे। और इस तरीके से खोल देंगे इसको और इसका जो कलर है वो एक जैसा हो जाएगा। अभी ये वाइट दिख रही है तो कुछ देर बाद ये बिल्कुल एक जैसी हो जाएगी। इस तरीके से हम खोलते हुए नूडल्स को चलाएंगे इसको। और देखिए ये इस तरीके से बीच बीच में हम इसको चलाते रहेंगे और खोलते रहेंगे। इस तरीके से हम उछालते हुए इसको चलाएंगे जिससे कि हमारे जो सारे नूडल्स हैं वो अच्छे से खुल जाएं। और अब मैं इसमें डाल दूंगी वाइट विनेगर। इसे मैं फिर से एक से डेढ़ चम्मच डाल रही हूँ और थोड़ा सा डाल रही हूँ मैं इसमें नमक स्वाद अनुसार। और थोड़ी सी हम डाल देंगे इसमें तीखी वाली लाल मिर्च, क्योंकि हमने पहले मसाले जो ऐड किए थे वो सोया बड़ी के हिसाब से ऐड किए थे। और अब जो हम कर रहे हैं मसाले ऐड वो नूडल्स के हिसाब से कर रहे हैं, क्योंकि हमने ऊपर से नूडल्स ऐड किए हैं तो मसाले भी ऐड कर रहे हैं हम। आप मसाले दो बार में ही ऐड करें, इससे क्या होगा हमारे मसाले जो हैं वो अच्छे से मिल जाएंगे और हमें दिक्कत भी नहीं होगी। क्योंकि एक बार में अगर हम सारे मसाले डाल देंगे तो सोया जो है वो उसे एब्जॉर्ब कर लेगी और वो बहुत ही उसका स्वाद बेकार हो जाएगा। तो इस तरीके से आप दो बार में ही मसाले डालें और इस तरीके से इसे खोलते हुए चलाते रहें, इसे उछालते हुए चलाते रहें और इसे भून लें अच्छे से। देखिए हमारी ये जो chowmein है ये तैयार हो गई है और देखिए कितनी बढ़िया लग रही है, इसका कलर कितना बढ़िया लग रहा है, लग रही है ना बिल्कुल मार्केट जैसी, जैसे भी मार्केट में मिलती है। और देखिए ये सोया जो है ये अच्छे से भुन गई है।
इसे आप देख सकते हैं। और इसके अंदर के जो मसाले और ऑयल हैं, देखिए इसमें किस तरीके से मिल गए हैं। ये बिल्कुल भी अंदर से फीकी नहीं लगेगी और ये बहुत टेस्टी लगेगी खाने में। मुझे सोया बड़ी बहुत पसंद है। अगर आपको भी पसंद है तो आप भी इस तरीके से डाल सकते हैं। सोया बड़ी का टेस्ट chowmein में बहुत अच्छा लगता है। अगर आपको भी सोया बड़ी पसंद है तो आप इसे ज़रूर डालें, क्योंकि ये बहुत अच्छा लगता है। देखिए ये कितनी बढ़िया लग रही है, लग रही है ना बिल्कुल बाज़ार जैसी। कोई कह सकता है कि ये घर में बनाई है। तो देखिए हमारी तैयार हो गई है और मैं इसको गैस की फ्लेम को बंद कर दूँगी और इसको उतार लूँगी। और अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और आने वाली वीडियो को देखते रहें। Bye bye everyone.